नमस्कार, आप देख रहे हैं total tv और आपके साथ मैं हूं आंचल कादियान। योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा हो चुका है। चलिए आपको सीधा लिए चलते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में।
मित्रों, मैं इस अवसर पर आप सबका विशेष रूप से हृदय से अभिनंदन करता हूं कि आप सबने बहुत सकारात्मक भाव के साथ प्रदेश के अंदर हुए कार्यों को देश और दुनिया के सामने पहुंचाने का कार्य किया है। छह वर्ष पहले उत्तर प्रदेश कहां था और इन छह वर्षों के अंदर जो परिवर्तन हुआ है वह परिवर्तन एक नए उत्तर प्रदेश की गाथा को सबके सामने भी रखता है। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि ये छह वर्ष उत्तर प्रदेश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहे हैं। फुल मेजोरिटी की सरकार और सरकार की स्थिरता का मतलब क्या होता है, यह भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उत्तर प्रदेश के अंदर परस्पर समन्वय और संवाद के माध्यम से उसे प्राप्त किया है। पिछले छह वर्षों के अंदर हमारी सरकार ने आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन और प्रेरणा से उत्तर प्रदेश के समग्र विकास की अपनी एक कार्य योजना जो बनाई थी, पूरी ईमानदारी के साथ उसे लागू करने के लिए हर स्तर पर प्रयास किया। आज उसके परिणाम भी हम सबके सामने हैं। ये जो दस सेक्टर हम लोगों ने इसके लिए चिन्हित किए, तो उत्तर प्रदेश के अंदर जो परंपरागत जाति, मत, मजहब, भ्रष्टाचार, परिवारवाद, इस सब के नाम पर जो राजनीति होती थी, इससे अलग हट करके उत्तर प्रदेश की पहचान उत्तर प्रदेश के अनुरूप असीम संभावनाओं वाले प्रदेश के रूप में उत्तर प्रदेश की पहचान हो, उस रूप में उसे आगे बढ़ाने के लिए जो दस सेक्टर चिन्हित हुए उस पर हमारी पूरी टीम ने काम किया। ये छह वर्ष में से मित्रों तीन वर्ष तो वैश्विक महामारी कोरोना से लड़ते हुए, जूझते हुए व्यतीत हुए और उसी में हम लोगों ने राह भी निकाली। मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि उत्तर प्रदेश ने इस दौरान अनेक उपलब्धियां हासिल की। जो उत्तर प्रदेश जिसके बारे में कहा जाता था कि उत्तर प्रदेश में विकास नहीं हो सकता, विकास की कोई सोच नहीं है, आज वह आदरणीय प्रधानमंत्री जी की सभी फ्लैगशिप स्कीम में देश के अंदर नंबर एक की दौड़ में है, नंबर एक की यात्रा को आगे बढ़ा रहा है। ये वही उत्तर प्रदेश है जिसके बारे में लोगों की धारणा थी कि नहीं, वहां तो परिवारवाद है, वहां भ्रष्टाचार है, वहां हर दूसरे तीसरे दिन एक दंगा होता है। छह वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश दंगा मुक्त हुआ। छह वर्ष में उत्तर प्रदेश ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया है। देश के सबसे अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर वाले राज्यों में उत्तर प्रदेश की गिनती हो रही है। अपने युवाओं के बारे में एक बेहतरीन सोच को आगे बढ़ाने वाले राज्य के रूप में हो रही है, जहां सरकारी नौकरियों में पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता तो रहेगी ही, लेकिन निजी क्षेत्र में भी नौकरी और रोजगार की ढेर सारी संभावनाओं को आगे बढ़ाने के लिए, ढेर सारी संभावनाओं को आगे बढ़ाने के लिए जो प्रयास हुए हैं डबल इंजन सरकार के द्वारा, उसके परिणाम भी हम सबके सामने हैं। आज आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर एक करोड़ से अधिक निराश्रित महिला, वृद्धा वृद्धावस्था पाने वाली, पेंशन पाने वाली महिलाओं, दिव्यांगजनों को बारह हजार रुपए सालाना केवल पेंशन की सुविधा उत्तर प्रदेश वर्तमान में उपलब्ध करा रहा है। ये वही उत्तर प्रदेश है जहां पर तमाम अभिभावक इस बात के लिए चिंतित रहते थे कि बिटिया विवाह योग्य होगी, क्या होगा, बेटी को कैसे पढ़ाएंगे। आज चौदह लाख से अधिक बेटियों को मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना से आच्छादित किया गया है और प्रदेश के अंदर बिटिया की पढ़ाई पूरी होगी तो मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना भी उस बेटी की शादी के लिए शासन के सहयोग से इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का कार्य करेगी। सवा दो लाख से अधिक बेटियों की शादी ब्याह से संपन्न हो गया। लगातार इस पे कार्य चल रहा है। महिला स्वयंसेवी समूह एक नए मॉडल के रूप में आज उत्तर प्रदेश के अंदर कार्य कर रही है। महिला और बाल विकास विभाग के पोषाहार योजना को हर कुपोषित परिवार तक पहुंचाने का कार्य और उनके स्वयं के प्लांट हर ब्लॉक खंड स्तर पर लगाए जा रहे हैं। वहीं महिला सशक्तिकरण, स्वावलंबन और सम्मान के एक आदर्श के रूप में भी उत्तर प्रदेश आगे बढ़ा है। युवाओं को आसानी से नौकरी भी मिल सके, वे आर्थिक स्वावलंबन की ओर अग्रसर भी हो सके, उनके द्वारा स्वतः रोजगार को भी आगे बढ़ाने का प्रयास हो सके। उत्तर प्रदेश आज अपने एम एस एम ई को जिस रूप में प्रमोट किया है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की योजना आज उत्तर प्रदेश में ही नहीं देश में और दुनिया में एक नई धूम मचा रहा है। विश्वकर्मा श्रम सम्मान उत्तर प्रदेश के हस्तशिल्पियों, कारीगरों को एक नई पहचान दिला रहा है। दो करोड़ युवाओं को तकनीकी दृष्टि से हम सक्षम बना सके। टैबलेट और स्मार्टफोन देने वाला ये देश का पहला राज्य है जो अब तक दो करोड़ युवाओं को ये सुविधा देने की कार्रवाई को आगे बढ़ाता है और बीस लाख से अधिक युवाओं को अब तक हम इस सुविधा का से लाभान्वित भी कर चुके हैं। आज मैं कह सकता हूं उत्तर प्रदेश के अंदर कोई जनपद ऐसा नहीं होगा जहां के युवाओं को सरकारी नौकरी न मिली हो। और इसीलिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से मिशन रोजगार के अंतर्गत जब पूरी सिलेक्शन की पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है तो हम स्वयं भी एक बार अवलोकन जरूर करते हैं कि भाई इसमें बताओ क्या उत्तर प्रदेश के हर जनपद के युवा हैं या नहीं है।
आज वह भी तस्वीर हम सबके सामने देखने को मिलती है। हर जनपद के युवाओं को उसमें स्थान मिलता है, बिना भेदभाव के मिलता है और सम्मानजनक ढंग से हर तबके का युवा उत्तर प्रदेश के अंदर आकर के न केवल सरकारी नौकरी बल्कि आज निवेश के बेहतरीन गंतव्य के रूप में भी जिस स्थान को उसने आगे बढ़ाया है, करोड़ों युवाओं को नौकरी और रोजगार की उन संभावनाओं को आगे बढ़ाने में हमें मदद मिली। कोविड कालखंड में हर व्यक्ति इस बात को जानता है कि कैसे उत्तर प्रदेश की वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की प्रोग्राम ने, परियोजना ने आने वाले हर कामगार और श्रमिक के हाथों को कार्य कार्य दिया था, उन्हें बेरोजगार नहीं होने दिया था। विपत्ति के समय भी, चुनौती के समय भी कैसे कार्य होता है, उत्तर प्रदेश एक रोल मॉडल के रूप में प्रस्तुत हुआ था कि नहीं, हम करके दिखा सकते हैं, हम चुनौती का सामना हम करेंगे। उत्तर प्रदेश ने मानक भी प्रस्तुत किए। कानून व्यवस्था कैसे होनी चाहिए, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य के बारे में लोग कहते थे यह संभव है, उत्तर प्रदेश की टीम ने उसे संभव बना दिया है। लेकिन इसके लिए प्रयास हुए, पुलिस की भर्ती पारदर्शी तरीके से संपन्न हो, यह उत्तर प्रदेश में हुआ। एक लाख चौसठ हजार से अधिक पुलिस की भर्ती की प्रक्रिया को पारदर्शी तरीके से संपन्न किया गया। न परिवारवाद न जातिवाद। उत्तर प्रदेश का हर नौजवान हमारे परिवार का हिस्सा है और उसे उत्तर प्रदेश के अंदर सरकारी नौकरी में जगह मिलनी ही चाहिए, यह भी करके दिखाया गया। पुलिस रिफॉर्म हो, इसके लिए प्रयास किए गए। सात पुलिस कमिश्नरेट यह भी उत्तर प्रदेश के अंदर बने हैं, यह पहली बार देखने को मिल रहा होगा। उत्तर प्रदेश में हर तहसील स्तर पर फायर टेंडर की स्थापना हो, यह कार्य भी हुए। पुलिस की अवस्थापना सुविधाओं के कार्यक्रम को हम आगे बढ़ा सकें, यह भी आप हर पुलिस लाइन में आप चले जाइए, हर थाने में आप चले जाइए, आपको पुलिस कार्मिकों के लिए अच्छे बैरक बनते हुए दिखाई दे रहे होंगे या बन बन चुके हैं। साइबर थाना अपराध के बढ़ने के साथ हर रेंज स्तर पर और फिर हर जिले स्तर पर भी साइबर थाने की स्थापना हो, इस कार्यक्रम को भी बढ़ाया गया। हर रेंज स्तर पर फॉरेंसिक लैब की स्थापना हो, उत्तर प्रदेश में पुलिस की ट्रेनिंग की क्षमता को बढ़ाया जा सके, इसको तीन गुना भी इस दौरान हम लोगों ने करने में सफलता प्राप्त की। उत्तर प्रदेश में अपना स्वयं का साइबर और फॉरेंसिक इंस्टीट्यूट हो, उसकी स्थापना भी लखनऊ में हो रही है और इसी सत्र में हम उस पर पाठ्यक्रम भी प्रारंभ करने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में एस डी आर एफ का गठन हो, जो किसी भी आपदा के दौरान उत्तर प्रदेश वासियों की सहायता करने के लिए और अगल बगल के राज्यों में भी दुर्भाग्य से अगर कोई दैवीय आपदा आती है, उस आपदा के दौरान सहयोग कर सके, उत्तर प्रदेश के अंदर उसके लिए भी तीन बटालियन का गठन हुआ। उत्तर प्रदेश के अंदर मृतप्राय हो चुकी पी ए सी की चौवन बहानियों को पुनर्गठन हो सके, यह भी किया गया। और उत्तर प्रदेश पुलिस बल में महिला कार्मिकों की संख्या बढ़े। आज आप देख सकते हैं पहले की तुलना में उन्नीस सौ यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से दो हज़ार सत्रह के बीच में जितनी मुस्लिम जो जितनी भी वहां महिला कार्मिक थी, दस हजार से बढ़ा करके आज उनकी संख्या बढ़ करके, महिला कार्मिकों की संख्या बढ़ करके आज वह लगभग चालीस हजार तक पहुंच रही है। चार गुना ये संख्या बढ़ जाए, ये अपने आप में महिला सशक्तिकरण के उदाहरण भी प्रस्तुत करती है। उनकी ये सभी प्रकार की संभावनाओं को आगे बढ़ाता है। और यहां से जब कार्य प्रारंभ होता है, यहां पे सरकार में ही स्थिरता और अस्थायित्व नहीं है, प्रशासन में भी अस्थायित्व है। पहली बार आपने वर्षों के बाद, दशकों के बाद देखा होगा, कोई जिलाधिकारी, कोई पुलिस अधीक्षक अपना पूरा टेन्योर पूरा कर रहा है जनपदों में, अन्यथा ताश के पत्तों की तरह फेंटे जाते थे सब। प्रशासन में स्थिरता नहीं होगी, शासन में स्थिरता नहीं होगी, हम कुछ भी परफॉर्म नहीं कर सकते। लेकिन डबल इंजन सरकार की ताकत है, आज शासन में स्थायित्व है तो प्रशासन को भी उस स्थायित्व का लाभ मिल रहा है और उसका अंततः लाभ उत्तर प्रदेश की पच्चीस करोड़ जनता को प्राप्त हो रहा है। उसका लाभ उत्तर प्रदेश की जनता को हो रहा है। हर एक सेक्टर में, हर एक क्षेत्र में ये सब रिफॉर्म के लाभ प्राप्त हो रहे हैं, इस परफॉर्म के लाभ प्राप्त हो रहे हैं। अकेले अन्नदाता किसानों के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए डी बी टी के माध्यम से साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि डी बी टी के माध्यम से अन्नदाता किसानों के खाते में गया है। और अगर कर्ज माफी की बात को मैं भी इसके साथ जोड़ दूं तो यह संख्या बढ़कर के चार लाख करोड़ रुपए से ऊपर तक पहुंचती है। मित्रों, ये चीजें दिखाती हैं सरकार की प्राथमिकता।
जाति, मत, मजहब, क्षेत्र, भाषा नहीं, गांव है, गरीब है, किसान है, नौजवान है, महिलाएं हैं, समाज का प्रत्येक तबका है। और सरकार ने अपने कार्यक्रमों के माध्यम से केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को पूरी ईमानदारी के साथ उन तक पहुंचाने का काम हुआ। आज उत्तर प्रदेश में बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है। इंफ्रास्ट्रक्चर के कार्यों को आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। पूर्वी उत्तर प्रदेश जो विकास की दौड़ में पिछड़ गया था, पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के साथ जुड़ चुका है। बुंदेलखंड जो आर्थिक रूप से विपन्न माना जाता था, आज बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे के साथ जुड़ चुका है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश को मध्य उत्तर प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश से जोड़ने के लिए आज गंगा एक्सप्रेस वे पर कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है और मुझे लगता है कि अब तक हम लोग बारह प्रतिशत से अधिक काम उस पर संपन्न कर चुके हैं। तेजी के साथ कर, कार्य चल रहा है और हमारा प्रयास है कि प्रयागराज कुंभ दो हज़ार पच्चीस के पहले पहले गंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण पूरा हो और पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आने वाले सभी श्रद्धालुओं को प्रयागराज कुंभ में आने का अवसर प्राप्त हो तो गंगा एक्सप्रेसवे उनके स्वागत के लिए तैयार हो जाए। आज उत्तर प्रदेश में एयर कनेक्टिविटी बेहतर, रोड कनेक्टिविटी बेहतर हुई है। इंटर स्टेट कनेक्टिविटी को फोर लेन के साथ जोड़ा गया। हर जिला मुख्यालय को फोर लेन के साथ जोड़ने की कार्रवाई या तो पूरी हो चुकी है या युद्ध स्तर पर चल रही है। हर जिला मुख्यालय को एक रिंग रोड से जोड़ा जाए जिससे सिटी के अंदर के अनावश्यक कंजेशन को दूर किया जा सके। आज उस पर भी उत्तर प्रदेश ने तेजी के साथ अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाया है। गांव-गांव की सड़क मार्गों को बेहतरीन करने का कार्य हुआ है और ये कार्यक्रम निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। मेट्रो देश के अंदर सबसे अधिक सिटी में यूपी के अंदर मेट्रो चल रही है, पांच सिटी में चल रही है, छठी सिटी हमारी आगरा में कार्य चल रहा है, जिसे हमारा प्रयास है कि नवंबर दिसंबर दो हज़ार तेईस तक आगरा की मेट्रो के फर्स्ट फेज के कार्य को हम संपन्न करके उसे राष्ट्र को समर्पित करें। रैपिड रेल देश के अंदर पहला स्टेट है जहां पर राष्ट्रीय राजधानी से रैपिड रेल को जोड़ने की कार्रवाई हो रही है और वह लगभग पूरी हो चुकी है। अगले महीने तक आदरणीय प्रधानमंत्री जी के करकमलों से उसे राष्ट्र को समर्पित करने का कार्य भी होगा। रैपिड रेल ये आधुनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बेहतरीन सुविधा है, यही उत्तर प्रदेश। एयर कनेक्टिविटी, जब सत्रह में हम लोग आए थे तो दो एयरपोर्ट हमारी पूरी तरह क्रियाशील थे, तो दो दो आंशिक थे, लखनऊ और वाराणसी ये सक्रियाशील एयरपोर्ट थे, लेकिन गोरखपुर और आगरा आंशिक थे।
आज हमारे पास नौ एयरपोर्ट पूरी तरह क्रियाशील हैं। बारह एयरपोर्ट पे हम वर्तमान में कार्य कर रहे हैं। इनमें से पांच को एयरपोर्ट अथॉरिटी ने एयर कनेक्टिविटी के साथ जोड़ने के साथ हमारे साथ एम ओ यू किया और अपनी सहमति भी दे दी है। अगले एक दो महीने के अंदर हम वहां पे एयर कनेक्टिविटी के साथ उसे जोड़ देंगे। अगले दो वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट का पहला राज्य होगा देश के अंदर, जिनमें तीन वर्तमान में क्रियाशील है, दो पे कार्य चल रहा है। अयोध्या और जेवर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वर्तमान में कार्य चल रहा है, जो हम तेईस के अंत तक दोनों एयरपोर्ट को क्रियाशील करने कर देंगे। देश का पहला वाटरवे नंबर वन ये यू पी के अंदर हल्दिया से वाराणसी के बीच में जुड़ चुका है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने तेरह जनवरी को दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज का उद्घाटन वाराणसी से डिब्रूगढ़ के लिए किया था। यानी पूर्वी बंदरगाह से जो उत्तर प्रदेश को हमेशा इस बात का रहता था, मलाल रहता था कि हमारे पास किसी भी बंदरगाह से जुड़ने के लिए कोई माध्यम नहीं है, हमने अपनी पतित पावन नदियों को उसको माध्यम बनाया है और आज हम लोग पूर्वी बंदरगाह से सीधे सीधे जुड़ सकते हैं और पूर्वी बंदरगाह के साथ जुड़ते हुए आज वाराणसी से हल्दिया के बीच में वाटरवे प्रारंभ हो चुका है। प्रदेश सरकार इस दिशा में और अन्य क्षेत्रों में अन्य सेक्टर को भी तलाश रही है, जहां पर कार्गो की बेहतरीन फैसिलिटी हम जिसके माध्यम से दे सके। हम वहां पर अन्य तमाम सुविधाओं से युक्त सुविधाएं दे रहे हैं, जिससे किसान के उत्पाद को हम वैश्विक बाजार तक पहुंचाने में हमें सफलता प्राप्त हो सके। ये सभी कार्यक्रम इसके साथ जुड़ रहे हैं। मित्रों, पिछले छह वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश ने सचमुच अपना परसेप्शन बदला है। आज उत्तर प्रदेश के बारे में कोई नेगेटिव टिप्पणी नहीं करता, नकारात्मक नहीं सोचता। आज उत्तर प्रदेश का नाम सुनते ही लोगों के चेहरे पर एक नई चमक आती है, बाहर के लोगों के मन में एक चमक आती है। और नहीं तो छह वर्ष पहले तक उत्तर प्रदेश का नाम सुनने पर लोग बड़ी संदेह और की दृष्टि से देखते थे।
ये जो परसेप्शन चेंज हुआ है, मैं मानता हूं ये हमारी सरकार की, डबल इंजन सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक है। हमारे नौजवानों के सामने पहचान का संकट आज के दिन पे नहीं है। हमारे नौजवानों के सामने किसी भी प्रकार का कोई अपनी पहचान को छुपाने का आज उनके सामने किसी प्रकार का कोई संकट नहीं आ सकता। आज वे जहां भी जाएंगे, लोग बड़े सम्मान के साथ उन्हें उनकी योग्यता और उनकी क्षमता के अनुरूप उत्तर प्रदेश अपने अपने राज्यों में, अपने अपने देशों में कार्य देने को तैयार है। लेकिन उत्तर प्रदेश स्वयं ही तैयार हो चुका है। हमारी सरकार ने जब अपने दूसरा कार्यकाल प्रारंभ किया तो हमने फिर से अपनी उसी स्पीड को, डबल इंजन की सरकार है तो डबल और ट्रिपल स्पीड के साथ अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का कार्य भी किया। याद करिए, जब कार्यक्रम की शुरुआत ही हम लोगों ने आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा अस्सी हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं के ग्राउंड ब्रेकिंग के कार्यक्रम के साथ इस अभियान को शुरुआत किया था। ग्राउंड ब्रेकिंग का मतलब इतने हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं के शिलान्यास का कार्यक्रम, औद्योगिक विकास से जुड़ी हुई परियोजनाओं का। अब तक हमारी सरकार के इस कालखंड में, छह वर्ष के कालखंड में पांच लाख करोड़ रुपए से अधिक की निजी क्षेत्र की औद्योगिक परियोजनाओं का न केवल शिलान्यास हुआ, बल्कि बहुत सारी इकाइयां तो इसमें अपना प्रोडक्शन भी शुरू कर दी। लाखों नौजवानों को इससे नौकरी मिली। और ग्लोबल इन्वेस्टर समिट ये तो सबके सामने है, पैंतीस लाख करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लाभ उत्तर प्रदेश को प्राप्त हो, ये तो लोगों के लिए कौतूहल और आश्चर्य है। हर व्यक्ति ने सोचा उत्तर प्रदेश में पैंतीस लाख करोड़ रुपए के प्रस्ताव आ जाएं, यह भी हुआ है और आप तो सब उसके साक्षी रहे हैं। कैसे पच्चीस सेक्टोरियल पॉलिसीज बना करके अलग अलग सेक्टर में, पहले चरण में आपने देखा होगा कैसे उत्तर प्रदेश ने इस यात्रा को आगे बढ़ाया था। चाहे वह उत्तर प्रदेश के अंदर स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत शौचालय बनाने के कार्य रहे हों, पहले ढाई वर्ष में मात्र पच्चीस लाख शौचालय बने थे और अगले डेढ़ वर्ष के अंदर सत्रह से लेकर के अठारह उन्नीस के बीच में मात्र डेढ़ वर्ष का कार्यकाल हमें मिला था, जब इसे अक्टूबर दो हज़ार अठारह के अंदर इस कार्यक्रम को पूरा करना था, तब हमने दो करोड़ इकसठ लाख शौचालयों का निर्माण किया था।
पहले बारह से सत्रह के बीच में प्रधानमंत्री आवासीय योजना, अगर शहरी क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में तो खैर कोई कार्य यहां पे लागू नहीं किया गया था, लेकिन अगर मैं शहरी क्षेत्र की बात करूं तो अठारह हजार सैंक्शन हुए थे, कोई बना नहीं था। और वर्तमान में ग्रामीण और शहरी में प्रधानमंत्री आवास योजना की मैं बात करूं तो पिछले छह वर्ष के अंदर बावन लाख सतहत्तर हजार आवास तो केवल ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र में हमने स्वीकृत किए हैं। इसके अलावा एक लाख से ऊपर आवास मुख्यमंत्री आवास योजना में भी उन गरीबों को उपलब्ध करवाए गए हैं, जिनमें मुसहर है, बनटांगिया है, थारू है, कोल है, सहरिया है, इन सभी जातियों से जुड़े हुए लोग हैं जिनको जिनकी वाइस कम थी, जिन तक शासन की योजनाएं आजादी के सत्तर वर्षों तक नहीं पहुंच पाई थी, उन तक पहुंचाने का काम भी सफलतापूर्वक किया गया। विद्युत आपूर्ति की वी I P culture की व्यवस्था को समाप्त किया गया और प्रदेश के सभी पचहत्तर जनपदों में ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में समान रूप से विद्युत की आपूर्ति भी की गई। ये आपने देखा होगा अर्थव्यवस्था में उत्तर प्रदेश जो छठे स्थान पर था, आज मित्रों मुझे बताते हुए प्रसन्नता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश आज नंबर दो स्थान पर भी है और देश के अंदर अचीवर स्टेट के रूप में अपना स्थान भी बनाया हुआ है। बजट के आकार को हमने दोगुने से अधिक बढ़ाने में सफलता प्राप्त की, तो उत्तर प्रदेश के अंदर प्रति व्यक्ति आय जो नेशनल एवरेज की वन थर्ड थी दो हज़ार सत्रह में, आज उसको हम उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश की प्रति व्यक्ति आय को डबल करने में हमें सफलता प्राप्त हुई है। प्रदेश के अंदर हमने जो पहले निराश्रित महिला पेंशन सत्रह लाख महिलाओं को प्राप्त होता था और वह भी केवल पांच सौ रुपया, आज मित्रों उसे बढ़ा करके इकतीस लाख निराश्रित महिलाओं को आज इस सुविधा का लाभ प्राप्त हो रहा है और पेंशन की राशि को भी डबल किया गया है। वृद्धावस्था पेंशन जो पहले सैंतीस लाख इसके लाभार्थी थे और उन्हें पांच सौ रुपये मासिक की सुविधा प्राप्त होती थी, आज छप्पन लाख महिलाओं को इस सुविधा का लाभ दिया जा रहा है और डबल हमने पेंशन की सुविधा भी डबल की है।
बेरोजगारी की दर उत्तर प्रदेश के अंदर दो हज़ार सोलह में जो अठारह प्रतिशत थी, आज वो बढ़ आज वो घट करके लगभग तीन और चार के बीच में है। ये चीजें दिखाती हैं उत्तर प्रदेश के अंदर रोजगार की संभावनाएं बढ़ी हैं और हर एक सेक्टर में उत्तर प्रदेश आगे बढ़ा है। उत्तर प्रदेश के अंदर अगर आप देखेंगे सात से लेके सत्रह के बीच दस वर्षों में जितना गन्ना मूल्य का भुगतान हुआ, हम लोगों ने छह वर्ष में उससे डबल गन्ना मूल्य का भुगतान किया है। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि हमारी सरकार अब तक दो लाख दो हजार करोड़ रुपए से अधिक का गन्ना मूल्य का भुगतान कर चुकी है। अगर धान और गेहूं के क्रय में ही देखें, सत्रह के पहले कोई प्रोक्योरमेंट की पॉलिसी नहीं थी, दलाल और एजेंट के माध्यम से ये सब खरीदे जाते थे। हमारी सरकार ने मीडिएटर की व्यवस्था समाप्त की। अगर धान क्रय का आप देखेंगे तो इससे पहले बारह से सत्रह के बीच में मात्र एक सौ तेईस लाख मीट्रिक टन धान का क्रय बिचौलियों के माध्यम से हुआ था, जिसमें से मात्र सत्रह हजार एक सौ नब्बे करोड़ रुपए किसान के पास गए, किसान को दिए गए थे, यानी बिचौलियों को उपलब्ध कराए गए थे, उनके पास, उनके माध्यम से किसान के पास गए होंगे, यानी सही दाम किसान को नहीं मिले। लेकिन सत्रह से लेकर अब तक अगर आप देखेंगे तो तीन सौ चवालीस यानी तीन सौ पैंतालीस लाख मीट्रिक टन धान का क्रय हुआ और जिसमें लगभग चौसठ हजार करोड़ रुपए का भुगतान सीधे सीधे अन्नदाता किसानों के खाते में गया, डी बी टी के माध्यम से इस धनराशि को उपलब्ध करवाने का कार्य हुआ। ऐसे ही गेहूं के मामले में आप देखेंगे कि बारह से सत्रह के बीच कुल चौरानवे लाख मीट्रिक टन गेहूं का क्रय हुआ, वह भी बिचौलियों के माध्यम से, और बारह हजार आठ सौ करोड़ रुपए का भुगतान बारह से सत्रह के बीच में बिचौलियों को हुआ, फिर बिचौलियों ने किसान तक पहुंचाया होगा। लेकिन सत्रह से लेकर के तेईस के बीच में हम लोगों ने अब तक दो सौ उन्नीस लाख मीट्रिक टन गेहूं का खरीद किया, चालीस लाख चालीस हजार एक सौ उनसठ करोड़ रुपए का भुगतान डी बी टी के माध्यम से अन्नदाता किसान के खाते में किया है। किसान यानी किसी भी सेक्टर में आज उत्तर प्रदेश इथेनॉल उत्पादन का देश का नंबर एक राज्य है। देश के अंदर एक सौ अठारह करोड़ लीटर इथेनॉल का उत्पादन उत्तर प्रदेश आज कर रहा है और one district one medical college की तरह हम बढ़ चुके हैं।
आज मुझे बताते हुए प्रसन्नता है, उत्तर प्रदेश के सभी पिचहत्तर जनपदों में मेडिकल कॉलेज का निर्माण या तो हो चुका है या निर्माणाधीन है, या फिर तीन चार जिले जो बचे हैं इन जनपदों में भी वो प्रक्रिया को हम लगभग फाइनल रूप दे चुके हैं। बहुत शीघ्र उत्तर प्रदेश के सभी पिचहत्तर जनपदों में एक मेडिकल कॉलेज जरूर होगा। हर कमिश्नरी स्तर पर एक विश्वविद्यालय, और मेरी सरकार को ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि उत्तर प्रदेश के युवाओं के सपने को एक नई उड़ान देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने अनेक विश्वविद्यालय बनाए। सदैव अटल जी के नाम पे अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी, मां शाकंभरी के नाम पर एक स्टेट यूनिवर्सिटी सहारनपुर में, एक यूनिवर्सिटी राजा महेंद्र प्रताप सिंह जी जो देश की आजादी के एक महानायक थे, उनके नाम पर एक राज्य विश्वविद्यालय का निर्माण अलीगढ़ में हो रहा है। एक राज्य विश्वविद्यालय का निर्माण आजमगढ़ में महाराज सुहेलदेव के नाम पर चल रहा है। ये तीनों विश्वविद्यालय, चारों विश्वविद्यालय को हम लोग क्रियाशील कर चुके हैं। इनके अपने भवन के निर्माण कार्य युद्ध स्तर पर चल रहे हैं। महायोगी गुरु गोरखनाथ के नाम पे आयुष विश्वविद्यालय गोरखपुर में निर्माण कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के नाम पर नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी प्रयागराज में सैंक्शन की गई है, जहां एक विश्वविद्यालय आज वर्तमान में प्रदेश सरकार ने स्वीकृत किए हैं। वर्तमान के बजट में इस बाईस तेईस चौबीस के बजट में भी हमने चार नए विश्वविद्यालय स्वीकृत किए हैं, जो हमारे अनसेचुरेटेड कमिश्नरी थी, जहां पे कोई राज्य विश्वविद्यालय नहीं था। इसमें मां बिंदुवासिनी के धाम में मां बिंदुवासिनी के नाम पे एक विश्वविद्यालय, मां पाटेश्वरी के धाम देवीपाटन मंडल में एक विश्वविद्यालय और मुरादाबाद मंडल में एक विश्वविद्यालय की स्वीकृति भी दी और कुशीनगर में महात्मा बुद्ध के नाम पर एक नए विश्वविद्यालय की स्वीकृति भी इस बार इस बार के बजट में यहां पर सरकार के द्वारा वहां पर उन जनपदों, उन राज्यों, उन सभी कमिश्नरी के लिए भी ये सब सुविधा उपलब्ध करवाई गई। फार्मेसी के सेक्टर में भी बहुत सारे कार्य वर्तमान में प्रदेश के द्वारा लगातार किए जा रहे हैं और इसमें चाहे वह मेडिकल डिवाइस पार्क के निर्माण का कार्य हो यमुना अथॉरिटी के पास, चाहे ललितपुर में फार्मा पार्क के निर्माण की कार्रवाई को हो। हम सब आभारी हैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी के, जिन्होंने पी एम मित्र योजना के अंतर्गत लखनऊ और हरदोई के बीच में लगभग बारह सौ एकड़ क्षेत्रफल में एक टेक्सटाइल के अत्याधुनिक पार्क की स्वीकृति उत्तर प्रदेश के लिए उपलब्ध करवाई है। यानी ये उत्तर प्रदेश किन संभावनाओं को व्यक्त करता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो संभावनाएं हैं, इन संभावनाओं को हम लोग कैसे आगे बढ़ाने का कार्य कर सकते हैं, और ये सभी चीजें आगे बढ़ी हैं। इसलिए मित्रों, एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश आज हर एक सेक्टर में अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाने में सफल हुआ है, वहीं उत्तर प्रदेश आज new age hi tech manufacturing का भी देश का एक नंबर एक राज्य के रूप में उभरा है। अभी बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी नहीं कि देश में सबसे अधिक स्मार्टफोन का उत्पादन वर्तमान में उत्तर प्रदेश के अंदर हो रहा है। देश का सबसे बड़ा रोबोटिक प्लांट उत्तर प्रदेश के अंदर स्थापित हो रहा है। देश का सबसे बड़ा डाटा सेंटर का बेस उत्तर प्रदेश बनने जा रहा है और देश में सबसे अधिक इलेक्ट्रिक व्हीकल के रजिस्ट्रेशन वाला प्रदेश भी उत्तर प्रदेश ही है। मित्रों, ये चीजें दिखाती हैं कि उत्तर प्रदेश असीम संभावनाओं वाला प्रदेश है और ये असीम संभावनाएं तब बनती हैं जब डबल इंजन की सरकार हो, जनता के साथ बेहतर संवाद हो और टीम वर्क जब कहीं पर जब कार्य होती है, शासन की कार्य पद्धति में में न केवल ईमानदारी हो बल्कि उसमें उतनी ही पारदर्शिता भी हो, तो उसके परिणाम भी हम सबके सामने आते हैं। सरकार की उपलब्धियों से संबंधित ये पुस्तिका आप लोगों को उपलब्ध करवाई गई है, करवाई जा रही होगी। इसमें ये पुस्तिका एक जो यहां विमोचित हुई है अभी मंच के द्वारा, ये उत्तर प्रदेश की उपलब्धियों से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में क्या क्या चीजें पिछले छह वर्ष या एक वर्ष के अंदर हुई हैं, उससे जुड़ी हुई हैं। आज इस अवसर पर उत्तर प्रदेश के सभी चार सौ तीन विधानसभा क्षेत्रों में हमारे प्रभारी मंत्रीगण उन जनपदों में जाकर के इन पुस्तिकाओं का विमोचन कर रहे हैं जहां पे प्रभारी मंत्री नहीं जा पा रहे हैं या उनके कार्यक्रम किसी एक जिले में है, तो शेष जनपदों में हमारे संगठन के पदाधिकारी, माननीय सांसद, माननीय विधायकगण इस कार्यक्रम को आयोजित कर रहे हैं। इस पुस्तिका में सभी चार सौ तीन विधानसभाओं से जुड़ी हुई योजनाओं का भी उल्लेख किया गया है।
जो अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में ये पुस्तिकाएं वितरित हो रही हैं, ये उसका भी उल्लेख वहां पर किया गया है। ये दिखाती है सरकार पूरी ईमानदारी के साथ कार्य कर रही है, पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। जनता को जनार्दन मान करके उनकी हर प्रकार की सेवा के लिए पूरे समर्पित भाव के साथ सरकार ने ईमानदारी के साथ इन कार्यक्रमों को आगे बढ़ाया है। और आज इन सभी बातों को मैं बहुत सारे डाटा आपको उपलब्ध नहीं करा रहा हूं क्योंकि पुस्तकों में उसका उल्लेख ऑलरेडी किया गया है, आप उसको वहां से भी देख लेंगे। ये सभी चीजें थी। मैं इस अवसर पर खास तौर पर आप सबको हृदय से आपका मैं अभिनंदन करूंगा कि पिछले छह वर्ष के अंदर सरकार के कार्यक्रमों को बेहतरीन तरीके से न केवल आम जनमानस तक बल्कि देश और दुनिया तक पहुंचाने के लिए हमारे मीडिया के मित्रों ने बहुत सकारात्मक योगदान दिया है और उसके परिणाम भी आज देखने को मिले। ये उत्तर प्रदेश के परसेप्शन को बदला है इस चीज ने। दूसरा, टीम वर्क कैसे परिणाम देता है, ये मंत्रिमंडल के द्वारा एक साथ किए गए प्रयास, जनप्रतिनिधियों के द्वारा उसे जनता तक पहुंचाना, संगठन के पदाधिकारियों के द्वारा एक एक परिवार तक पहुंचाने के लिए योगदान देना और प्रशासनिक टीम ने शासन के कार्यक्रमों को जमीनी धरातल तक पहुंचाने के लिए जिस प्रतिबद्धता के साथ कार्य किया है, ये सभी टीम एक साथ मिलकर के जब कार्य की है तो परिणाम दिखे हैं। उत्तर प्रदेश का परसेप्शन बदला है। उत्तर प्रदेश आज हर एक सेक्टर में आज अग्रणी राज्यों के रूप में आगे बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। मैं इस अवसर पर एक बार फिर से आदरणीय प्रधानमंत्री जी के प्रति आभार व्यक्त करते हुए मंत्रिमंडल के अपने सभी सहयोगियों, सभी जनप्रतिनिधियों का अभिनंदन करता हूं। उत्तर प्रदेश की पच्चीस करोड़ जनता को उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी को जनादेश देने के लिए मैं उनका हृदय से आभार व्यक्त करते हुए उन्हें छह वर्ष के इस कार्यकाल की हृदय से बधाई भी देता हूं और इस बात के लिए उन्हें आश्वस्त करता हूं कि सरकार उत्तर प्रदेश की पहचान को, जिस भी सेक्टर की पहचान हो, वह टूरिज्म का हो, उत्तर प्रदेश की विरासत का हो, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक पहचान का हो या उत्तर प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, इन सभी सेक्टर्स में उत्तर प्रदेश एक नई आभा के साथ आगे बढ़ने का कार्य करेगा। मैं आज के इस अवसर पर इस बात को अवश्य कहूंगा कि ये जो पहचान हम लोगों ने पिछले कुछ समय से की है और उस पर आप बहुत अच्छे ढंग से देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर हमारी जीरो टॉलरेंस की जो नीति रही है उसने कुछ चीजें तो तय की, खासतौर पर कि उत्तर प्रदेश उपद्रवियों के लिए नहीं, उत्सवों के प्रदेश के रूप में माना जाएगा। उत्तर प्रदेश माफियाज के लिए नहीं, महोत्सव के लिए माना जाएगा। उत्तर प्रदेश गुंडा राज, माफिया राज और जंगल राज जैसे शब्द अब अतीत के शब्द बन जाएंगे। उत्तर प्रदेश विकास की नई बुलंदियों को छुएगा और उस यात्रा के लिए मैं अपनी पूरी टीम का एक बार फिर आह्वान करूंगा और उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन से मैं की से भी मैं अपील करूंगा कि उनका जो आशीर्वाद सरकार को प्राप्त हुआ है, डबल इंजन सरकार को प्राप्त हुआ है, ये सरकार पूरी ईमानदारी के साथ उनकी अपेक्षा पर खड़ा उतर करके न केवल केंद्र और राज्य शासन की योजनाओं का लाभ उन्हें भरपूर देगा, बल्कि जहां भी आवश्यकता पड़ेगी उनके हितों के संरक्षण के लिए सरकार बड़े से बड़े कदम उठाने में कोई संकोच नहीं करेगी। मैं एक बार फिर से पूरी टीम का हृदय से अभिनंदन करता हूं, जनप्रतिनिधियों, संगठन के पदाधिकारियों और प्रशासनिक टीम के द्वारा जिस प्रतिबद्धता के साथ इन कार्यक्रमों को आगे बढ़ाया जा रहा है, इसके लिए उन्हें हृदय से धन्यवाद देते हुए एक बार फिर से आप सभी का मैं इस अवसर पर अभिनंदन करता हूं। आप सबको मैं धन्यवाद देता हूं। जय हिंद।